अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ हरी मिर्च के भरवा अचार की रेसिपी शेयर करूँगी। बहुत आसान रेसिपी है, बहुत ही मज़े का अचार बनता है और सालों ख़राब नहीं होता। तो चलिए बनाते हैं। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हरी मिर्च का भरवा अचार बनाने के लिए मैंने 500 ग्राम मोटी वाली हरी मिर्च ली है। इसे मैंने अच्छे से वॉश करके और कपड़े से पोंछ लिया है। अगर आपके यहाँ धूप आती है तो आप थोड़ी देर के लिए इसे धूप में भी रख सकते हैं। इसमें बिल्कुल भी नमी नहीं होनी चाहिए। मिर्ची की ना हम डंठल तोड़ देंगे और इसमें एक कट लगा लेंगे। बिल्कुल अलग नहीं करेंगे, बीच में चीरा लगाएंगे। हम ना सभी मिर्ची की डंठल तोड़ देंगे और इसमें चीरा लगा लेंगे। डंठल को तोड़ने से ना अचार ज़्यादा दिन तक चलता है, क्योंकि डंठल बहुत जल्दी ख़राब होती है ना, तो फिर अचार के भी ख़राब होने का डर रहता है। मैंने सभी मिर्चों में कट लगा लिया है। चलिए मसाला बना लेते हैं। एक पैन लेंगे, इसमें ऐड करेंगे चार बड़े चम्मच पीली सरसों और चार बड़े चम्मच काली सरसों ऐड करेंगे। चार चम्मच सौंफ ऐड करेंगे और चार ही चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे और पाँच से छः बड़े चम्मच धनिया ऐड करेंगे, क्योंकि धनिया हल्का होता है ना, इसलिए धनिया को ज़्यादा ऐड करेंगे। एक चम्मच अजवाइन ऐड करेंगे, एक चम्मच मेथी दाना ऐड करेंगे, एक चम्मच काली मिर्च ऐड करेंगे। फ्लेम को ऑन करेंगे और लो फ्लेम पर मसालों को ड्राई रोस्ट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करेंगे, इनका कलर चेंज नहीं करेंगे, हल्का ही रोस्ट करेंगे। इनके अंदर जो भी नमी होगी ना वो निकल जाएगी। मसालों को रोस्ट करने से ना इनकी सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है। अगर हम मसालों को रोस्ट नहीं करेंगे तो अचार के ख़राब होने का डर रहता है, अचार में फफूंदी लग जाती है। अगर आपके यहाँ धूप आती है तो आप धूप में भी रख सकते हैं। धूप में रखने से भी मसालों की सारी नमी निकल जाएगी। देखिए मसाले थोड़े ड्राई रोस्ट हो गए हैं, इनका कलर चेंज नहीं करेंगे। इसमें ऐड करेंगे सात से आठ सूखी लाल मिर्ची और थर्टी सेकेंड के लिए इन्हें भी रोस्ट कर लेंगे। फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इनमें थोड़ी देर चलाते रहेंगे। देखिए मसाले रोस्ट हो गए हैं। इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे, क्योंकि पैन गर्म है ना, तो पैन में ये रोस्ट होते रहेंगे, इसलिए हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए मैंने मसालों को प्लेट में निकाल लिया है। इन्हें हम ठंडा होने के लिए साइड में रखेंगे और एक पैन लेंगे, इसमें डेढ़ कप सरसों का तेल गरम कर लेंगे। फ्लेम को मीडियम रखेंगे, मीडियम फ्लेम पे तेल को धुआं निकलने तक गरम करेंगे। देखिए तेल से धुआं निकलने लगा है। फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे।
जितना तेल ठंडा हो रहा है, मसाले देख लेते हैं। देखिए मसाले ठंडे हो गए हैं, एक जार लेंगे और इसमें सभी मसालों को ट्रांसफ़र कर देंगे और इन्हें ना दरदरा सा ग्राइंड कर लेंगे। बारीक नहीं करेंगे, थोड़ा दरदरा ही रखेंगे। देखिए मैंने मसालों को ग्राइंड कर लिया है, एक बाउल लेंगे, उसमें निकाल लेंगे और इसमें बाकी के मसाले भी ऐड कर लेंगे। इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच kalaunji और एक चम्मच हींग ऐड करेंगे। ये रेडीमेड हींग है ना, तो इसमें चावल का आटा वगैरह मिला हुआ होता है, इसलिए हमने थोड़ा ज़्यादा ही ऐड किया है। और डेढ़ चम्मच नमक ऐड करेंगे, एक चम्मच काला नमक ऐड करेंगे। काले नमक का भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है, ज़रूर ऐड करिएगा। दो चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे, मिर्ची हमने पहले भी ऐड की थी। एक चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और चार बड़े चम्मच आमचूर पाउडर ऐड करेंगे। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए सभी मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। इसमें ऐड करेंगे चार बड़े चम्मच vinegar, यानी सफ़ेद सिरका जो होता है, मिक्स करेंगे। vinegar से ना इसकी सेल्फ लाइफ बढ़ जाएगी, अचार जल्दी ख़राब भी नहीं होगा और मसाले फूल भी जाएंगे। इसमें ऐड करेंगे ऑयल। ऑयल भी हमारा ठंडा हो गया है। ऑयल को हम बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे, इतना ही करेंगे जिससे इसमें बाइंडिंग आ जाए। पहले मैं तीन चम्मच ऐड कर रही हूँ। मिक्स करके देख लेंगे, ज़रूरत हुई तो थोड़ा बहुत और ऐड कर देंगे। अगर ऑयल ज़्यादा ऐड कर दिया ना तो फिर मसाला मिर्च के अंदर से निकल जाएगा, उसमें रुकेगा नहीं। देखिए ऑयल मुझे थोड़ा कम लग रहा है, एक चम्मच और ऐड करेंगे और मिक्स करेंगे। देखिए हमें ऐसा ही मसाला चाहिए था। ये बहुत ही टेस्टी मसाला बनता है, चटपटा एकदम तीखा, बहुत अच्छा लगता है। देखिए मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है। मिर्च लेंगे और मिर्च के अंदर अच्छे से हम मसाले को भर देंगे, बहुत अच्छे से दबा दबा के भरेंगे। देखिए मसाला अच्छे से भर गया है। एक्स्ट्रा जो मसाला है ना उसे हटा देंगे। एक मिर्च लेंगे, उसे उंगली से और अंगूठे से थोड़ा अलग कर लेंगे, उसके अंदर चम्मच से ना अच्छे से मसाला भर देंगे। इसे बंद कर देंगे, एक्स्ट्रा जो होगा वो निकाल देंगे। सभी मिर्चों को हम ऐसे ही भर लेंगे। देखिए मैंने सभी मिर्च में मसाला भर लिया है और ये बचा हुआ मसाला है ना, इसे हम बाद में यूज़ करेंगे। ये भरवा मिर्चें जितनी देखने में अच्छी लग रही है ना, उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में टेस्टी लगती है। एक जार लेंगे, इसे ना अच्छे से वॉश कर लेंगे। वॉश करके कपड़े से साफ़ कर लेंगे, इसमें बिल्कुल भी नमी नहीं होनी चाहिए। और इसमें ना हम मिर्चों को भर देंगे। जो कांच का जार होता है ना, उसमें अचार ख़राब नहीं होता और किसी भी तरह की स्मेल वगैरह नहीं आती। सभी मिर्चों को इसमें भर देंगे। इसमें पूरी मिर्चें नहीं आएंगी, आधी आएंगी, आधी हम दूसरे जार में डाल देंगे। देखिए मैंने मिर्चों को जार में भर दिया है। जो हमारा मसाला बचा हुआ था ना, उसे भी हम इसी में डाल देंगे। आधा इसमें डालेंगे, आधा दूसरे जार में डाल देंगे।
और आधा ऑयल इसमें डाल देंगे। देखिए मैंने जार में ऑयल डाल दिया है, इसका ढक्कन लगाएंगे और ढक्कन लगा के ना जार को अच्छे से हिला देंगे, जिससे ऑयल सभी मिर्चों के ऊपर लग जाएगा। जैसे मिर्ची थोड़ी नीचे को हो जाएगी ना, आप थोड़ा और ऑयल डाल दीजिएगा इसमें। इसे बिल्कुल भी फफूंदी वगैरह नहीं लगती और ये सालों चलता है। इसे धूप में भी रखने की ज़रूरत नहीं है, एक हफ़्ते के बाद ये ऐसे खाने के लायक हो जाएगा। आप एक बार ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको मेरी ये भरवा मिर्च के अचार की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, आपकी कोई भी वीडियो मिस ना हो। अल्लाह हाफिज़।